विटेकर द्वारा प्रस्तुत जगत वर्गीकरण या जीवों के वर्गीकरण में the classification of life forms में अब तक हमने पिछले वीडियो में मोनेरा के बारे में पढ़ा, प्रोटिस्टा के बारे में पढ़ा और आज हम तीसरे जगत पर बात करेंगे, वो है फंजाई। फंजाई जिसे हम फंगी भी कहते हैं। देखिए, बहुत एक महत्वपूर्ण बात ये मैं बताता हूँ कि अगर ये क्लासिफिकेशन आप इस तरीके से तैयार कर लेते हैं चार्ट रूप में, तो आप जैसे आपको अब फंजाई के बारे में बोलना है तो आप यहाँ से शुरू कीजिए। यूकैरियोटिक है, बहुकोशिक है, उसके बाद में यहाँ ये कोशिका भित्ति इनमें होती है, ये प्रकाश संश्लेषण नहीं करते हैं, इन्हें हम फंजाई के रूप में वर्गीकृत करते हैं। तो सारी विशेषताएं एक साथ निकल कर आ जाएगी। तो जब भी आप क्लासिफिकेशन ऑफ लाइफ फॉर्म्स या जीवों का वर्गीकरण करें तो इस तरह से चार्ट रूप में जरूर उसको देख लें। चलिए हम थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं। फंजाई के बारे में हम जानते हैं कि ये यूकैरियोटी है, मल्टी सेल्यूलर है, है ना, eukaryotic multicellular with cell wall, है ना, और डू नॉट परफॉर्म फोटोसिंथेसिस, और इनको हम क्या बोलते हैं, फंजाई बोलते हैं। तो फंजाई के बारे में या फंगी के बारे में जो बात हमने की है उसको जरा सा हम थोड़ा सा आपको एग्जाम में किस तरीके से लिखना चाहिए उसके साथ देख लेते हैं कि ये विषमपोषी यूकैरियोटी जीव है। अब विषमपोषी यूकैरियोटी जीव देखिए, यहाँ से विषमपोषी यहाँ से निकल कर आएगा, प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले, यूकैरियोटी यहाँ से निकल आएगा। तो ये विषमपोषी यूकैरियोटी जीव हैं, ये इनकी एक विशेषता हो गई। दूसरी बात ये, अब जब चूंकि ये विषमपोषी हैं तो अपने पोषण के लिए कुछ तो करेंगे, तो ये अपने पोषण के लिए सड़े गले मृत कार्बनिक पदार्थों पर निर्भर करते हैं, और जिन पदार्थों पर ये निर्भर करते हैं उन्हें हम मृतजीवी कहते हैं। तो ये भी हम बता सकते हैं कि उनको क्या बोलते हैं, मृतजीवी कहते हैं। तो मृतजीवी पदार्थों पर ये डिपेंड करते हैं पोषण के लिए। तो ये आप देख रहे हैं कि ये एक विषमपोषी यूकैरियोटी, देखिए आप यहाँ से ये विषमपोषी यहाँ से चला है और ये यूकैरियोटी यहाँ से चला है, ठीक है ना। और चूंकि अब ये विषमपोषी हैं तो अपने पोषण के लिए सड़े गले मृत कार्बनिक पदार्थों पर निर्भर करते हैं, उन पदार्थों को हम कहते हैं मृतजीवी। फिर अगली बात इनमें आप कहेंगे कि इनमें से कहीं अपने जीवन की विशेष अवस्था में बहुकोशिक क्षमता प्राप्त कर लेते हैं, अपनी लाइफ की किसी स्टेज पर जाकर ये बहुकोशिक क्षमता को प्राप्त कर लेते हैं। तो ये देखिए बहुकोशिक पॉइंट भी यहाँ हो रहा है, तो ये बहुकोशिक हो गया। अब उसके बाद आगे बढ़ते हैं कि फंजाई अथवा कवक, है ना, हम कवक शब्द का भी यूज़ करते हैं, तो फंजाई अथवा कवक में काइटिन नामक जटिल शर्करा की बनी हुई कोशिका भित्ति पाई जाती है। तो हम अभी कह रहे थे कि कोशिका भित्ति सहित है, मतलब विथ सेल वॉल है, है ना, तो कोशिका भित्ति सहित है, तो किसकी कोशिका भित्ति है इसमें, काइटिन नामक जटिल शर्करा की बनी हुई कोशिका भित्ति होती है, ठीक है। तो अब इनके बारे में हमने बहुत सारी बातें ऐसे पता कर ली। और अगर एग्जाम्पल की बात करें तो आप उदाहरण ले सकते हैं यीस्ट का, मशरूम का। ये मशरूम बहुत अच्छा एग्जाम्पल इसका हो सकता है, है ना, ये इसका एग्जाम्पल है।
Agaricus जिसको आप कह रहे हैं, है ना, ये इसका एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल हो सकता है। फिर साथ में ये है कि जो आ, हमने जो भी बात कही वो बिल्कुल आपको स्पष्ट हो गई होगी कि ये यूकैरियोटिक है, मल्टीसेल्यूलर है, है ना, विथ सेल वॉल है, do not perform photosynthesis, और आपने इनको कहा फंजाई। तो जब आप इस तरीके से चार्ट रूप में तैयार कर लेते हैं तो ये सारा आप ऐसे कैसा यहाँ से यहाँ लिख पाएंगे, और आप इसको आगे पीछे भी लिख सकते हैं, जैसा आपको चार्ट रूप में लिखा वैसा आप लिख दीजिएगा, थोड़ा बहुत डिटेल आप बता दीजिएगा जैसा यहाँ पर बताया गया है। और एक और बड़ी महत्वपूर्ण बात मैं आपको आपके साथ शेयर करूंगा, वो आप मोनेरा जगत में भी आप उसको लिख सकते हैं। वो बात क्या है कि जो हमारी कवकों की जो कुछ प्रजातियां होती है, है ना, वो जो प्रजातियां होती है वो नील हरित शैवाल जिसको आपने मोनेरा जगत के अंतर्गत रखा था साइनोबैक्टीरिया, उसके साथ एक परमानेंट म्यूचुअली डिपेंडेंट रिलेशनशिप बनाती है, जिसे हम सहजीविता कहते हैं, है ना, सिम्बायोटिक। और ऐसे सहजीवी जीवों को लाइकेन कहा लाइकेन कहा जाता है। ये लाइकेन क्या होते हैं, अक्सर पेड़ों की छालों पर रंगीन धब्बों के रूप में दिखाई देते हैं। तो ये लाइकेन में ये जो आपका शैवाल और कवक, जैसा नीलहरित शैवाल और कवक लाइकेन में साथ साथ रहते हैं, तो ये सहजीविता का संबंध भी आप इन दोनों में बता सकते हैं। मतलब आप अगर मोनेरा जगत के अंदर नीलहरित शैवाल में कहना चाहें तो वहाँ भी कह सकते हैं, और अगर फंजाई में आप कहना चाहें तो यहाँ भी आप उसके बारे में बता सकते हैं कि ये इस तरीके से साथ साथ रहते हैं। और ये अक्सर भी आप ये कहें कि पेड़ों की छालों पर जो रंगीन धब्बे हैं उसके रूप में दिखाई देते हैं। धन्यवाद।